Hello everyone, welcome to our classes. Students, आज हम करेंगे अपनी order completeness property of real numbers. तो order completeness property of real numbers काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, चाहे आपका इंटरनल हो चाहे आपका एक्सटर्नल हो। इसका दूसरा नाम है least upper bound property of real numbers, least upper bound property of real numbers. फिर इसके बाद हम एक थ्योरम करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि Rational numbers कंप्लीट नहीं होते हैं। तो पहले हम ये देखेंगे कि कंप्लीट कौन है, कंप्लीट है रियल नंबर, और इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, इस प्रॉपर्टी का मतलब क्या है पहले वो समझेंगे। तो आई होप आप ये हेडिंग लिख दोगे। और सबसे पहले हम मतलब समझेंगे रियल नंबर्स को हम कंप्लीट ऑर्डर फील्ड क्यों बोलते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखो क्या प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी क्या बताती है। ये प्रॉपर्टी बताती है अगर आप कोई भी एक सबसेट ले लो रियल नंबर का, अगर आप रियल नंबर से कोई भी एक सबसेट ले लो और वो सबसेट बाउंडेड अबव होना चाहिए। बाउंडेड अबव का मतलब है, मैंने आपको बताया हुआ है, जैसे ये पूरा सेट रियल नंबर है, आप इससे कोई सबसेट ले रहे हो, ऐसा आप इसका कोई सबसेट ले रहे हो, वो बाउंडेड अबव होना चाहिए। मतलब उस सेट में जो भी एलिमेंट्स हैं उस, उसका सबसे बड़ा एलिमेंट आपको पता होना चाहिए, मतलब सबसे बड़ा एलिमेंट उसका आपको पता होना चाहिए। अगर आप ऐसा सेट लेते हो कोई रियल नंबर का जो जिसका सबसे बड़ा एलिमेंट आपको पता है, तो उस सेट का हमेशा लीस्ट upper bound आना ही आना है। ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, order completeness property of real numbers. अगर आपके पास एक रियल नंबर है और आप उसका एक सबसेट ले रहे हो और वो सबसेट बाउंडेड अबव है, मतलब उसके अंदर जो भी वैल्यूज हैं उनमें सबसे बड़ी वैल्यू आपको पता है, तो उसका आपको लीस्ट upper bound भी पता ही होगा, हमेशा पता होगा। एग्जाम्पल मैं तुम्हें बता सकता हूँ, जैसे अगर आपने एक एलिमेंट ले लिया, एक सेट ले लिया, उसके अंदर है वन टू थ्री फोर, तो ये बाउंडेड अबव है क्योंकि फाइव इन सबसे, इन सब एलिमेंट में सबसे बड़ा है, तो ये बाउंडेड अबव है। तो इसका लीस्ट upper bound आपको पता है, लीस्ट upper bound क्या है, फोर, क्योंकि फोर इन सब में बड़ा है और जो इसके बाद वाले upper bound है उनमें सबसे छोटा है। अब ये मैं क्या बता रहा हूँ, अगर आप में से कोई ऐसा स्टूडेंट है जो आज का लेक्चर फर्स्ट टाइम देखा तो पहले वो लीस्ट upper bound की डेफिनेशन देख ले, तभी उसको समझ आएगा। तो अगर एक रियल नंबर ले रहे हो, उसका एक सबसेट ले रहे हो, वो बाउंडेड अबव है, मतलब उसकी उनमें जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो आपको नोन है, तो आपको उसका सबसे वो जो बाउंडेड अबव है वो, वो जो सेट होगा वो लीस्ट upper bound भी कंटेन करेगा, या उसका लीस्ट upper bound आपको पता होगा। तो ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं हम, ऑर्डर कंप्लीटनेस प्रॉपर्टी किसकी, रियल नंबर्स की। तो हम बोल सकते हैं अगर कोई भी रियल नंबर है आप उसका एक सबसेट ले लो, तो अगर वो बाउंडेड अबव है तो वो हमेशा, वो हमेशा लीस्ट upper bound तो उसके पास होगा ही होगा। तो ऐसी प्रॉपर्टी को बोलते हैं order completeness property of real number. I hope आप चीज़ों को समझ रहे होंगे, ठीक है।
आगे चलते हैं। इस प्रॉपर्टी की वजह से जो रियल नंबर है उसको बोलते हैं कंप्लीट ऑर्डर फील्ड। ठीक है, अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि प्रूफ करो real number complete order field है, ऐसा तो आता तो नहीं है, अगर कभी आ जाए तो सबसे पहले आप रियल नंबर को फील्ड प्रूफ करो, जो हमने पहले क्लासेस में पढ़ा है। रियल नंबर को फील्ड प्रूफ करो, फिर नीचे ये प्रॉपर्टी लिख लो कि हमें पता है कि रियल नंबर कोई भी सबसेट ले लें और वो बाउंडेड अबव हो और उसका हमें लीस्ट upper bound हमें मिल जाएगा। तो ये प्रॉपर्टी नीचे लिख दो, फिर आप सीधे लिख दो कि जो रियल नंबर है उसको हम क्या बोलते हैं, complete order field. Real number को कंप्लीट ऑर्डर फील्ड स्टूडेंट्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि real number complete order completeness property of real number वाली जो भी प्रॉपर्टी है, कंप्लीटनेस प्रॉपर्टी, इसको होल्ड करता है, इसको सेटिस्फाई करता है। तो जो आपका सेट ऑफ रियल नंबर्स है इसको हम बोलते हैं कंप्लीट ऑर्डर फील्ड, और ये उसकी प्रॉपर्टी है, इसको बोलते हैं order completeness property of real number. कोई बोले order completeness property real number की क्या है, तो आपको बोलना है कि अगर हम उसमें से एक सबसेट ले लें और वो बाउंडेड अबव हो तो हमेशा उसका लीस्ट upper bound हमें पता होगा। ठीक है, तो ये है order completeness property of real numbers. I hope आपको समझ आया होगा। अब कोई भी डाउट है तो वीडियो को अभी रोकिए और दोबारा से प्ले करके सुन लीजिए। ठीक है, तो real number complete order field है। फिर एक क्वेश्चन जो थ्योरम पेपर में बार बार आती है वो ये है, show that set of rational numbers is not complete. जो Rational नंबर्स हैं वो कंप्लीट ऑर्डर फील्ड नहीं है। मतलब हमें Rational नंबर के अंदर एक ऐसा सबसेट मिलेगा जिसका upper bound तो हमें पता होगा मगर उसका लीस्ट upper bound हमें नहीं मिलेगा। तो ये Rational नंबर में हो रहा है, रियल नंबर में तो मिल जाएगा। तो जो Rational नंबर है उसमें ये प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करती है, इसलिए हम बोलते हैं rational number complete order field नहीं है। बड़ी लैंग्वेज चेंज कर देंगे तो टीचर आपको बोल देंगे set of rational number is not complete. तो आइए चलते हैं उस प्रॉपर्टी पे, नेक्स्ट स्लाइड में मूव करेंगे। तो ऐसी डिफरेंट स्टेटमेंटें आपको एग्जाम में आ सकती हैं। पहली स्टेटमेंट में बोलना है set of rational number is not a complete order field. तो Rational नंबर है वो कंप्लीट ऑर्डर फील्ड नहीं है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आएगा। दूसरी स्टेटमेंट ऐसी भी आ सकती है, given example of a field which is not complete, कि आप एक ऐसे फील्ड की एग्जांपल दे दो जो कंप्लीट नहीं है, तो आपने बोला Rational नंबर्स। तीसरा आपको ऐसे आ सकता है set of rational number is not complete, और फोर्थ ऐसे आ सकता है set of rational number does not possess the least upper bound property. तो इनमें से कोई भी स्टेटमेंट आएगी तो जो थ्योरम का प्रूफ मैं आपको अभी करवा रहा हूँ आपको स्टूडेंट्स वही करना है एग्जाम में। I hope आपके लिए चीज़ें आसान हुई होंगी, जो मैं आपको बता रहा हूँ सब इंपॉर्टेंट है, सब एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, तो इस स्लाइड में यही है, आप इसको पॉज करिए, ये सारी स्टेटमेंट लिख लीजिए, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट एग्जाम में आ सकती है, आपको उसका प्रूफ यही देना जो मैं आपको करवा रहा हूँ, तो इसको नोट करो। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में चलेंगे, अब हम प्रूफ करेंगे कि जो Rational नंबर है वो ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं करता। तो मैं तुम्हें एक बार और बता दूं हमें क्या प्रूफ करना है। हमें Rational नंबर का एक सबसेट लेना है, हमें Rational नंबर का एक क्या लेना है, सबसेट लेना है, और वो जो सबसेट है वो बाउंडेड अबव लेना है। वो सबसेट क्या लेना है, बाउंडेड अबव लेना है, और बताना है कि उसका कोई भी लीस्ट अपर बाउंड नहीं होगा। ये हमें प्रूफ करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना प्रूफ। प्रूफ मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है ताकि आपका टाइम बच जाए, ठीक है। इसमें आप कोई भी चेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये जो मैथमेटिकल प्रूफ है ऑलरेडी किसी ने प्रूव किए हैं, हमें एज इट इज़ ही पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। आई होप कि आप इनको अच्छे से समझोगे। तो प्रूफ में सबसे पहले मैंने एक सेट ले लिया एस, ये सेट ले लिया एस, और इसके अंदर वो Rational नंबर्स हैं जिनका स्क्वायर थ्री से छोटा है, और जो ये सेट एस है ये क्या है, सबसेट है किसका, Rational नंबर्स का। क्यों, Rational नंबर तो बहुत सारे होंगे, ठीक है, मगर मैंने एक ऐसा सेट ले लिया जिसके अंदर वही Rational नंबर आएंगे जिनका स्क्वायर थ्री से छोटा है, तो इसका छोटा सा पोर्शन है, तो ये हमने सेट ले लिया। अब आपको सबसे पहले बताना है ये सेट खाली नहीं होना चाहिए, नॉन एम्प्टी होना चाहिए। तो आपको पता है ऐसा कौन सा नंबर है जिसको मैं इधर डालूं तो वो तीन से छोटा है, जिसका स्क्वायर तीन से क्या है, छोटा है। रूट टू भी है, रूट टू का स्क्वायर तीन से छोटा है, रूट टू का स्क्वायर टू आएगा और वो तीन से छोटा, तो मैं इधर रूट टू भी डाल सकता हूँ, मगर मैंने आसान डाला वन। वन एक Rational नंबर है, Rational नंबर है, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो वन को वन बाय वन, और वन का स्क्वायर तीन से छोटा है तो वन एस के अंदर है। रीजन दिए क्यों है, तो एस क्या हो गया, नॉन एम्प्टी, और एस को फाइव हम नहीं बोलेंगे। सबसे पहले तो आपको बताना है कि एस आपका नॉन एम्प्टी, आप इधर रूट टू भी दे सकते थे, मगर हम, मैंने आपको बोला ना हम अपने से चेंज नहीं करेंगे, जो बुक में हम एज इट इज़ करेंगे। आप रूट टू डाल सकते हो क्योंकि रूट टू का स्क्वायर होता है टू, रूट टू का स्क्वायर क्या होता है टू, ठीक है। सॉरी, आप रूट टू नहीं डाल सकते, मिस्टेक हो गई मेरे से, ठीक है। आप रूट टू नहीं डाल सकते, गलत बता दिया मैंने, क्योंकि रूट टू तो इरेशनल नंबर है, रूट टू नहीं डाल सकते। आप वन डाल सकते हो, अ, आप वन डाल सकते हो, आप, अ, जीरो पॉइंट फाइव डाल सकते हो, ठीक है। गलती से बता दिया मैंने, ठीक है। रूट टू नहीं डाल सकते क्योंकि Rational नंबर है, मैं गलती से इरेशनल बता दिया, रूट टू नहीं डाल सकते, ठीक है। आप जीरो पॉइंट फाइव डाल सकते हो, कैसे, जीरो पॉइंट फाइव को आप लिख सकते हो फाइव बाई टेन, और जो फाइव बाई टेन है ये आपका Rational नंबर है, और जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर कितना होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव, और जीरो पॉइंट टू फाइव तीन से छोटा है, तो ऐसे आप कोई भी नंबर डाल सकते हो, जीरो पॉइंट फाइव, जीरो पॉइंट फोर, जीरो डाल सकते हो, ठीक है। तो मगर हमने डाला वन क्योंकि बुक में वन डाला हुआ है, तो ये ज़रूरी नहीं है वन ही डालो, आप चेंज कर सकते हो, मगर मैंने आपको बोला ये जो प्रूफ्स हैं, कुछ स्टेटमेंट हो गए, ये आपको चेंज नहीं करने, ठीक है। आई होप आप चीज़ समझ गए होंगे कि जो ऐसा आपके पास सेट है Rational नंबर्स का, उसके अंदर वो सारे Rational नंबर्स हैं जिनका स्क्वायर करने पे तीन से छोटा आता है। मतलब एस के पास किस किस टाइप के नंबर होंगे, जीरो होगा, जीरो पॉइंट जीरो वन होगा, जीरो पॉइंट वन होगा, जीरो पॉइंट टू होगा, ऐसे बहुत सारे नंबर होंगे एस के पास।
ठीक है, मगर इनकी खास बात है ये वही नंबर होंगे जिनका स्क्वायर करने पे वो तीन से छोटा आएगा, माइनस जीरो पॉइंट वन भी होगा, स्क्वायर करने पे तीन से छोटा आ रहा है। बहुत सारे नंबर्स होंगे, आई होप आप चीज़ों को समझ रहे होंगे। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप है एस को नॉन एम्प्टी बताओ। तो हमें सामने पता है कि वन एक नंबर है जो रैशनल है और जिसका स्क्वायर तीन से छोटा है, तो वन तो इसके अंदर आएगा, इसलिए एस आपका नॉन एम्प्टी हो गया। तो पहला स्टेप आप इतना सा याद रखो, इस थ्योरम को स्टेप बाय स्टेप करोगे तो भूलेगी नहीं। पहला स्टेप कि एस एक सेट ले लो, दूसरा स्टेप एस को नॉन एम्प्टी प्रूफ करो, वो कर लिया। आई होप आपको इतना समझ आ गया। अब आपको बताना है कि एस बाउंडेड अबव है, तो बाउंडेड अबव के लिए क्या करना है, इसके बाद जो भी एलिमेंट है वो सब तीन से छोटे हैं। अब आपको एक ऐसा एलिमेंट चाहिए जो इसके बाहर बैठा हो, मतलब बाहर इसके तीन से बड़े एलिमेंट है। ठीक है, तो मैं वही ले रहा हूँ। If u is any positive number such that, जब आप यू का स्क्वायर करो वो तीन से बड़ा होगा, वो तीन से क्या होगा, बड़ा होगा। अगर तीन से बड़ा होगा तो एस में नहीं होगा, और एस के एलिमेंट से बड़ा होगा तो वो एस के लिए तो अपर बाउंड ही हुआ ना। एस के पास कौन से एलिमेंट है जिनका स्क्वायर तीन से छोटा है, और अब आप एक ऐसा एलिमेंट ले रहे हो जिसका स्क्वायर तीन से बड़ा है, बताओ ऐसा, ऐसा कौन है, ऐसा टू है। ठीक है, क्योंकि टू रैशनल नंबर है, उसका स्क्वायर तीन से बड़ा है, तो जो टू है वो इस सेट के लिए तो अपर बाउंड हुआ ना, वही बता रहा हूँ। अगर आप एक यू ले लेते हो और उसका स्क्वायर तीन से बड़ा है, अगर आप यू लेते हो और यू का स्क्वायर आप क्या बोलते हो तीन से बड़ा है, तो वो सेट के अंदर तो नहीं होगा, वो सेट के बाहर होगा। मैंने यू की जगह आपको समझाने के लिए टू ले लिया और टू का स्क्वायर थ्री से बड़ा है तो वो सेट के बाहर है, और आप क्लियरली देख रहे हो जो ये टू है वो बाकी सबसे बड़ा है, तो इसलिए, इसलिए जो ये टू है वो इस सेट के लिए अपर बाउंड होगा, वो इस सेट के लिए क्या होगा, अपर बाउंड। आई होप आपको ये चीज़ समझ आ रही होगी। ठीक है, ऑनलाइन यूट्यूब पे ऐसी चीज़ें पढ़ाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, इस वजह से आपके बड़े टाइम से लेक्चर नहीं दे पा रहा था, क्योंकि मैं खुद कंफ्यूज हूँ कि कौन सा टॉपिक किसको क्या पढ़ाऊँ, क्योंकि चार मैथ है और वो इन सिक्स मंथ में पॉसिबल नहीं है। तो रियल एनालिसिस में लेक्चर डिलीवर करना, जैसे अगर आप ऑफलाइन होते आपको डिलीवर करने में हमें ज़्यादा आसानी होती है, मगर ऑनलाइन डिलीवर करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो आई होप कि आप समझ रहे होंगे। अगर आपको समझ नहीं आ रहा, आप दोबारा से इसको सुनो, आराम से सुनो, समझ आ जाएगा। ठीक है, तो एस पहले हमने नॉन एम्प्टी प्रूफ किया, फिर हमने एक एलिमेंट ले लिया जिसका स्क्वायर थ्री से बड़ा है, तो वो एस के बाहर है, तो वो उसके लिए बाउंडेड अबव होगा। ठीक है, बाउंडेड अबव होगा तो वो अपर बाउंड होगा। अब आपको बताना है कि जो ये एस है इसका कोई भी लीस्ट अपर बाउंड नहीं होगा, ये प्रूफ करना है। तो हमने अभी तक क्या प्रूफ किया कि एस एक नॉन एम्प्टी सबसेट है जो बाउंडेड अबव है। क्यों? क्योंकि उसका सबसे बड़ा एलिमेंट आपको पता है वो है यू। वो कौन लिया? You. Example मैंने लिया टू, तो बाउंडेड अबव तो हो गया। ऑर्डर कंप्लीटनेस प्रॉपर्टी क्या बोलते थे, जो बाउंडेड अबव है उसका लीस्ट अपर बाउंड होगा। अब आपको प्रूफ करना है कि ये बाउंडेड अबव तो है मगर इसका लीस्ट अपर बाउंड नहीं होगा, वही मैंने लिखा है।
We have to show that S has no least upper bound. अब आपको क्या शो करना है, एस का कोई भी लीस्ट अपर बाउंड नहीं होगा। अब थ्योरम स्टार्ट होगी। कैसे? अगर पॉसिबल है, मैं उल्टा मान के चलूंगा कि एस का कोई लीस्ट अपर बाउंड है। अगर पॉसिबल है तो मैंने माना एक अल्फा है जो एस का लीस्ट अपर बाउंड है। अगर अल्फा लीस्ट अपर बाउंड है, ठीक है, तो अल्फा पॉजिटिव होगा। क्यों? जो लीस्ट अपर बाउंड है वो इस एस के अंदर होगा और एस के अंदर पॉजिटिव नंबर है, तो अल्फा पॉजिटिव होगा, ठीक है, क्योंकि एस का जो लीस्ट अपर बाउंड है, एस के बाद जितने एलिमेंट्स हैं वो सारे पॉजिटिव हैं, तो अल्फा भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर अल्फा पॉजिटिव होगा तो तीन केस राइज हो सकते हैं, तीन केस राइज हो सकते हैं। क्या? या तो जो अल्फा स्क्वायर है वो तीन से छोटा होगा, अगर अल्फा एक पॉजिटिव नंबर है तो तीन केस राइज हो सकते हैं ना, यहाँ तो अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा होगा, यहाँ तो अल्फा स्क्वायर तीन के बराबर होगा, और यहाँ तो अल्फा स्क्वायर तीन से बड़ा होगा। तो ये तीन केसेस आ गए। पहला केस हम लेंगे जब अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा होगा, मगर उससे पहले मैंने एक और नंबर ले लिया बीटा, ये आपको याद रखना पड़ेगा, और बीटा अल्फा से ही बनाया। कैसे बनाया? Two alpha plus three upon alpha plus two, आपको ऐसा ही बनाना पड़ेगा। आप कुछ और भी बना सकते हो, मैं कैलकुलेशन इसी से की है उन्होंने थ्योरम में, तो हमें भी वो सेम रखना पड़ेगा। अल्फा एक Rational नंबर है और बीटा आपने अल्फा से बनाया। अगर अल्फा Rational नंबर है तो ये सब Rational नंबर है और बीटा भी क्या है, Rational नंबर। अगर अल्फा पॉजिटिव नंबर है तो two into positive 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 plus three positive positive plus two positive positive upon positive positive, तो बीटा भी क्या होगा, पॉजिटिव। अगर अल्फा पॉजिटिव Rational नंबर है तो बीटा भी क्या होगा, पॉजिटिव Rational नंबर। ठीक है, लेक्चर बड़ा नहीं हो जाए इसलिए मैं थोड़ा सा जल्द तेज बोल रहा हूँ, ठीक है, मगर मैं बोल रहा बिल्कुल वो बातें हूँ जो आपके दिमाग में घुस जाएंगी, तो आप इसको दोबारा से सुनिए तब आपको ये थ्योरम समझ आएगी। एग्जाम में मेरी तरफ से हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी ये क्वेश्चन आएगा। तो पहला केस, अगर अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा है, अगर अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा है, अब देखो हुआ क्या, जो आपके पास सेट एस है उसके पास वही एलिमेंट है जिनका स्क्वायर तीन से छोटा है, और आप पहला केस ले रहे हो अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा है, इसका मतलब पहला केस क्या है कि जो अल्फा है वो एस के अंदर है। अच्छा, अब आप बीटा ले लो, बीटा स्क्वायर माइनस थ्री ले लो। बेसिकली मैं बीटा स्क्वायर माइनस थ्री क्यों ले रहा हूं अभी आपको बताता हूं, परेशान नहीं होना, ठीक है। अब अब मैंने क्या लिया, बीटा स्क्वायर माइनस थ्री, तो बीटा जो था उसकी वैल्यू डाल ली, स्क्वायर किया माइनस थ्री, दोनों तरफ कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा दिया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, नीचे भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ऐसे आ गया। एलसीएम ले लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई आपके सामने है, ठीक है। इधर ट्वेल्व अल्फा ट्वेल्व अल्फा कट गया, फोर में से three alpha square, alpha square nine में से ट्वेल्व गए, माइनस थ्री आपके सामने है। फिर ये नीचे दोबारा कंप्लीट स्क्वायर बन गया ऐसे। अभी आप बोल रहे हो कि जो अल्फा स्क्वायर है वो तीन से छोटा है, तो जो ये अल्फा स्क्वायर है वो तीन से छोटा है, तीन से छोटा है तो टू पॉइंट समथिंग होगा, तो टू पॉइंट में से थ्री माइनस करो तो नेगेटिव आएगा, इसलिए मैंने ऊपर नेगेटिव रखा नीचे पॉजिटिव, क्योंकि किसी का भी स्क्वायर करो वो हमेशा क्या होता है, positive. Positive negative upon positive आएगा नेगेटिव, जिसको बोलते हैं लेस देन जीरो। तो हमारे पास आ रहा है beta square minus three less than zero, beta square less than three. अगर बीटा स्क्वायर थ्री से छोटा है तो जो ये बीटा है वो किसके अंदर बिलोंग करेगा, एस के अंदर। क्यों क्यों बिलोंग करेगा? क्योंकि एस के अंदर वो सारे एलिमेंट्स आते हैं जिनका स्क्वायर थ्री से छोटा है। अच्छा देखो अभी हमने क्या किया, केस था हमारा alpha square less than three, मतलब अल्फा पहले ही एस के अंदर था। मैंने बताया आपको जो बीटा है वो अल्फा से बना है, और मैंने बीटा स्क्वायर माइनस थ्री लिया और वो हमारा आया beta square minus three less than zero, मतलब बीटा भी अल्फा में आ गया, सॉरी एस में आ गया। अल्फा पहले से एस के अंदर था, अब इस चीज के बाद बीटा भी किस में आ गया, एस। आपने अल्फा को मानना है लीस्ट upper bound, अल्फा को क्या मानना होगा, if possible suppose that alpha is least upper bound. Least upper bound का मतलब क्या है कि जो अल्फा है वो इन इस सेट के सब एलिमेंटों में सबसे बड़ा है। हमने इधर माना ना अल्फा लीस्ट upper bound, ये देखो अल्फा को क्या मानना है मैंने, if possible alpha is the least upper bound. Least upper bound का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, लीस्ट upper bound का मतलब होता है कि जो अल्फा है वो इस सेट के सब एलिमेंटों में सबसे बड़ा है, मगर जो बाकी अपर बाउंड है उनमें अल्फा सबसे छोटा है। और इधर क्या प्रूफ हुआ कि जो बीटा है वो भी इस सेट के अंदर है, तो मतलब जो ये सेट एस है उसके अंदर अल्फा भी है और उसके अंदर बीटा भी है। अगर अल्फा लीस्ट upper bound है तो कॉमन सेंस है अल्फा बीटा से बड़ा होना चाहिए, मगर मैं ये उल्टा बता दूंगा, मैं बता दूंगा बीटा अल्फा से बड़ा है, तो इसका मतलब हमारी सपोजिशन क्या हो जाएगी, रॉन्ग। तो जो अल्फा हमने लीस्ट upper bound दिया, हम बोलेंगे इस केस में अल्फा लीस्ट upper bound नहीं है, मतलब क्यू का कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है। यही हमें प्रूफ करना है। अब मैं कैसे बताऊंगा कि अल्फा और बीटा छोटे? तो जब भी दो नंबरों को मैथ में लेस देन या ग्रेटर देन बताना हो, हम हमेशा माइनस लेते हैं, उन दोनों का माइनस लेते हैं। अगर इन दोनों का माइनस, बीटा माइनस अल्फा का माइनस पॉजिटिव आ जाता है तो हमें पता चल जाता है बीटा अल्फा से बड़ा है, और अगर बीटा माइनस अल्फा का माइनस नेगेटिव आ जाता है तो हमें पता चल जाता है बीटा अल्फा से छोटा है। तो सबसे पहले मैंने बताया कि जो बीटा है वो किसके अंदर है, एस के अंदर। उसके लिए मेरे को बताना पड़ा बीटा स्क्वायर माइनस थ्री क्या आएगा। अगर beta square minus three positive आया तो जो बीटा स्क्वायर है वो थ्री से बड़ा है तो वो एस के अंदर नहीं है। अगर beta square minus three negative आया तो जो बीटा स्क्वायर है वो थ्री से छोटा है तो वो एस के अंदर है। तो जो ये मैंने बीटा स्क्वायर माइनस थ्री किया इस क्वेश्चन में, ये बस इसलिए किया ताकि मैं बीटा को इस सेट के अंदर पहुंचा सकूं।
इसीलिए किया। ये कोई रट्टा नहीं लगाना, अगर आप समझ लोगे तो सिंपल है, नहीं समझ पाओगे तो फिर एक ही ऑप्शन है, रट्टा लगा लो। बीटा स्क्वायर माइनस थ्री बस इसलिए किया ताकि बीटा एस के अंदर चल जाए। अब आपको, अब आपने मानना हुआ है कि जो ये अल्फा है ये लीस्ट upper bound है, मतलब ये बीटा से बड़ा होगा, मगर मैं उल्टा बता दूंगा कि जो बीटा है वो अल्फा से बड़ा है, तो अब मैं इन दोनों का माइनस लूंगा। ये देखो इन दोनों का माइनस ही लिया, इन दोनों क्या लिया, माइनस लिया। तो अब बीटा माइनस अल्फा लिया, बीटा की वैल्यू ऊपर से डाली, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ऐसे आ गया। ये टू अल्फा टू अल्फा कट गया, थ्री माइनस अल्फा स्क्वायर। अभी आप बोल रहे हो कि केस कौन सा है, अल्फा स्क्वायर तीन से छोटा है, तीन में से तीन से छोटा करो तो पॉजिटिव पॉजिटिव, ये कितना आया पॉजिटिव, तो बीटा माइनस अल्फा आ रहा है ग्रेटर देन जीरो, जिसकी वजह से बीटा क्या आ रहा है ग्रेटर देन अल्फा। हम बोल रहे हैं अल्फा लीस्ट upper bound है, मतलब अल्फा जो भी आप सेट के अंदर कोई भी एलिमेंट लेते हो, अगर अल्फा लीस्ट upper bound है तो अल्फा उससे बड़ा आएगा। अभी सेट के अंदर हमने बीटा लिया मगर हमारा बीटा बड़ा आ रहा है, इसका मतलब क्या है, बीटा सेट में है और बीटा बड़ा आ रहा है, जो कंट्राडिक्शन है कि अल्फा लीस्ट upper bound है, इसका मतलब हमारी सपोजिशन रॉन्ग हो गई इस केस में। इस केस में हमारी सपोजिशन रॉन्ग हो गई, जो हमारा सेट एस है उसका कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है, पहले केस में सपोजिशन रॉन्ग हो गई। स्टूडेंट्स ये जो आपको वीडियो मिल रही है इसको दोबारा से सुनिए, तब आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आएगा। एक बार सुनने में समझ नहीं आएगा क्योंकि ऑनलाइन मैंने आपको बताया थोड़ी सी दिक्कत होगी, कोशिश मैंने पूरी की है कि आपको पूरा समझ आए, मगर तब भी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको समझ आया या नहीं आया, ठीक है। तो ये पहला केस हो गया। दूसरा केस क्या था, जब अल्फा स्क्वायर तीन के बराबर होगा, अल्फा स्क्वायर तीन के बराबर होगा तो अल्फा क्या हो गया रूट थ्री, मगर रूट थ्री तो Rational नंबर है नहीं, वो जो मैंने स्टार्टिंग में गलती कर दी रूट टू, मैंने ध्यान स्किप हो गया, तो इधर तो Rational नंबर लेना है, तो हमने बोला था अल्फा पॉजिटिव है, तो तीन केस बने, अल्फा यहाँ तो इससे छोटा, यहाँ तो अल्फा स्क्वायर तीन, यहाँ तो अल्फा स्क्वायर तीन से बड़ा, ये केस तो बता दिया। इस केस में जब करूंगा तो अल्फा तो रूट आ रहा है, अगर अल्फा रूट आ रहा है तो ये तो मेंबर ही नहीं है इसका, क्योंकि एस तो Rational नंबर है, ये तो इरेशनल नंबर है, ठीक है, क्योंकि ये Rational नहीं है तो ये केस पॉसिबल ही नहीं है, this case is not possible. तो सेकंड केस तो छोटा है, ये आपने लिख देना है, ठीक है। तीसरा केस, तीसरा केस है जब अल्फा स्क्वायर तीन से बड़ा है, फिर दोबारा मैंने किया बीटा स्क्वायर माइनस थ्री। अब ये वैल्यू जो सब केस वन में निकाली है डायरेक्ट लिख देनी है आपको। अब अल्फा स्क्वायर तीन से बड़ा है, तीन से बड़ा है तो ये फोर होगा, फोर पॉइंट समथिंग होगा, फोर में से थ्री गया तो पॉजिटिव पॉजिटिव, तो बीटा स्क्वायर तीन से बड़ा आ रहा है। अगर बीटा स्क्वायर तीन से बड़ा आ रहा है तो अब बीटा बाहर है, बीटा अब इसका upper bound है। अब इस केस में बीटा अंदर नहीं गया, पिछले केस में बीटा स्क्वायर तीन से छोटा था, तो जिसका भी स्क्वायर तीन से छोटा जाता है वो एस का मेंबर होता है। अभी बीटा कहाँ है, upper bound हो गया, बीटा upper bound हो गया, क्योंकि बीटा अंदर नहीं गया। क्यों अंदर नहीं गया? क्योंकि जो बीटा स्क्वायर था वो तीन से बड़ा है, अंदर तभी जाएगा जब उसका स्क्वायर क्या होता, तीन से छोटा, मगर ऐसा हुआ नहीं इस केस में, क्योंकि ये केस नंबर थ्री है, तो बीटा upper bound हो गया। अब इस केस में मैंने बीटा माइनस अल्फा लिया और हमने देखा कि जो बीटा माइनस अल्फा है उसमें बीटा छोटा आ रहा है किससे, अल्फा से।
बीटा छोटा आ रहा है किससे? अल्फा से। अल्फा हमने क्या लिया है? लीस्ट upper bound. अल्फा हमने क्या लिया है? Least upper bound. Least upper bound का मतलब क्या है कि ये बाकी अपर बाउंड में सबसे छोटा होगा। अल्फा अगर लीस्ट upper bound है, इसका मतलब है जो बाकी अपर बाउंड है उनमें से अल्फा सबसे क्या होगा? छोटा। मगर हमने क्या प्रूफ किया? बीटा एक अपर बाउंड है, बीटा एक अपर बाउंड है और अल्फा बीटा से बड़ा आ रहा है, मगर अल्फा तो लीस्ट upper bound है, तो उल्टा नहीं बता रहा है। अगर अल्फा लीस्ट upper bound है तो अल्फा सबसे छोटा होना चाहिए था, मगर इधर तो अल्फा क्या हो गया? बड़ा हो गया बीटा से। अगर अल्फा बीटा से बड़ा हो गया तो इसने भी क्या कर दी? कंट्राडिक्शन दे दी। अ, बीटा अपर बाउंड है और अल्फा बीटा से बड़ा है तो बीटा लीस्ट upper bound हो गया, मगर हमारा केस में तो क्या था? अल्फा था लीस्ट upper bound, तो इसने भी क्या दे दी? कंट्राडिक्शन दे दी। तो हमारी सपोजिशन क्या है? रॉन्ग है। तो हर केसेस में हमारे पास ये प्रूफ हो गया कि एस का कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है, एस का कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है। तो एस एक सबसेट था Rational नंबर का जिसका कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है, मगर वो बाउंडेड अबव था। तो Rational नंबर का एक सबसेट हमने लिया जो बाउंडेड अबव है मगर उसका कोई भी लीस्ट upper bound नहीं है। इसका मतलब rational number is not a complete order field. Last में लिख देना therefore Q is not complete. तो ये थ्योरम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तेज इसलिए बोली ताकि कम टाइम पे आप तक पहुंच जाए। तो आप इसको एक दो बार सुनिए और बताइए मेरे को समझ आई या नहीं आई। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं कल के लेक्चर में। Thank you students, have a nice day.